Chapter number 32 state council of ministers की पहली वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है दोस्तों, ये दूसरी वीडियो है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स का जवाब दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर्स की नोटिफिकेशन और पीडीएफ मिल जाएगी। तो पहली वीडियो में हम लोगों ने क्या क्या बात किया था, ये जो इतना है पॉइंट मैंने आपको डिस्कस कर दिया था। यहाँ पे मैं appointment of ministers, oath and salary of ministers, responsibility of ministers, composition of the council of ministers, cabinet और Cabinet कमेटी के बारे में बताऊंगा। अब देखिए ये जो सारे पॉइंट्स है दोस्तों, ये मैं आपको तब ऑलरेडी बता चुका हूं जब मैं सेंटर के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और सेंटर के Cabinet के बारे में आपको समझा रहा था। यहाँ पे आप देखोगे बहुत सारे जो प्रोविजंस मैं आपको बताऊंगा वो ऑलरेडी उन प्रोविजंस के पैरेलल है जो कि सेंटर के केस में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। लेकिन चूंकि अब स्टेट को अलग से डिस्कस करना है, चैप्टर नंबर 32 कंप्लीट करना है, तो उन चीजों को भी डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत होती है यहाँ पे APPOINTMENT OF MINISTERS से। वैसे तो APPOINTMENT OF MINISTER के बारे में मैं आपको काफी कुछ बता चुका हूँ, आपके सामने टेक्स्ट पे भी लिखा हुआ है। तो फिलहाल के लिए आप ये समझ लीजिए कि भैया APPOINTMENT OF MINISTER कौन करेगा, गवर्नर करेगा। तो चाहे चीफ मिनिस्टर का APPOINTMENT हो, चाहे उस स्टेट के दूसरे मिनिस्टर्स का APPOINTMENT हो, गवर्नर कौन करेगा। तो भैया chief minister is appointed by governor और the other ministers are appointed by governor on the advice of chief minister. कहने का मतलब यह है कि चीफ मिनिस्टर के अलावा बाकी मिनिस्टर्स का APPOINTMENT गवर्नर किसके कहने पे करेगा, चीफ मिनिस्टर के कहने पे करेगा। चीफ मिनिस्टर जिसका नाम ले देगा गवर्नमेंट को उसी को मिनिस्टर बनाना है। और गवर्नर के APPOINTMENT में भी, सॉरी, चीफ मिनिस्टर के APPOINTMENT में भी गवर्नर की पूरी तरीके से नहीं चलती। जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जीत के आई है या जो सबसे बड़ा कॉलिशन है उस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, उसका लीडर ही चीफ मिनिस्टर बनाया जाएगा। ये बात हो गई। अब आप देखिए एक और पॉइंट यहाँ पे बताया था कि भैया एक ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर होगा कहां पे, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में। तीसरी बार ये पॉइंट आ रहा है अभी तक। ओके, नाइंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 2006 के थ्रू ये जो एडिशनल ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर था, ये 2006 से पहले जरूरी था कि भैया बिहार में भी एक ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर हो। बट नाइंटी फोर्थ अमेंडमेंट 2006 के थ्रू, नाइंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 2006 के थ्रू ये बोला गया कि ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर की जरूरत बिहार में नहीं है, क्योंकि बिहार में कोई भी शेड्यूल्ड एरिया नहीं है। लेकिन इसी चौरानवे नाइंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 2006 के थ्रू ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर आपको अपॉइंट करना करेगा कहां पे, छत्तीसगढ़ में और झारखंड में। तो 2006 के चौरानवे अमेंडमेंट के थ्रू ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर की जो रिक्वायरमेंट थी वो बिहार से हटा दी गई और छत्तीसगढ़ और झारखंड में ट्राइबल मिनिस्टर अपॉइंट करना है, इस रिक्वायरमेंट को बना दिया गया। ठीक है, उसके बाद अगर आप बात करो मिनिस्टर बनेगा कौन, तो जो भी मिनिस्टर बनेगा या तो वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर होगा या वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर होगा। क्या इसके अलावा मिनिस्टर्स बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं। देखिए सारे पॉइंट्स मैं पहले बता चुका हूँ, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, चूंकि एक लाइन से चलना है तो आपको सारी चीजें समझानी पड़ेंगी। तो भैया एक पर्सन जो ना स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर है ना स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर, उसका चीफ मिनिस्टर या कोई और मिनिस्टर बनना थोड़ा मुश्किल है, बट एक्चुअली में उसको बनाया जा सकता है, बशर्ते बनने के छह महीने के अंदर या इलेक्शन के थ्रू या नॉमिनेशन के थ्रू वो या तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर बन जाए या फिर वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बन जाए। अगर नहीं बना तो फिर वो मिनिस्टर नहीं रहेगा। नॉर्मल अगर केसेस में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर ही मिनिस्टर बनते हैं। ज्यादातर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर ही मिनिस्टर बनते हैं जहां जहां पे काउंसिल होती है तो भी, क्योंकि काउंसिल वाले जो मेंबर्स हैं ना वो भाई इनडायरेक्ट इलेक्शन में आते हैं, उसमें काफी पॉलिटिक्स होती है, काफी पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स होते हैं जहां जहां भी स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल है। वो बाद में तब बताऊंगा जब स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में पहुंचेंगे। अब मान लीजिए कोई एक मिनिस्टर है, वो मिनिस्टर स्टेट लेजिस्लेचर के किसी भी हाउस का हो, चाहे वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का हो चाहे वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल का हो। अगर एक मेंबर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का है तो उसके पास ये अधिकार है कि वो बोल सकता है और पार्टिसिपेट कर सकता है किसकी प्रोसीडिंग्स में, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल की प्रोसीडिंग में। अगर कोई मिनिस्टर स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में है तो उसके पास ये अधिकार है कि वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की मीटिंग्स में बोल सकता है, पार्टिसिपेट कर सकता है, बट वोट नहीं कर सकता। वोट वो मिनिस्टर जिस हाउस का है वहीं डालेगा, दूसरे हाउस में पार्टिसिपेट कर सकता है। पार्टिसिपेट करना लाजमी है। कभी मान लीजिए होम डिपार्टमेंट का जो मिनिस्टर है आपका स्टेट में, उससे सवाल केवल स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर नहीं, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर ही पूछ सकते हैं, तो जवाब तो मिनिस्टर ही देगा ना। तो मिनिस्टर केवल अपने ही हाउस तक लिमिटेड रहेगा तो दूसरे हाउस में जवाब ही नहीं दे पाएगा। इसलिए मिनिस्टर्स को आजादी रहती है कि वो दोनों हाउसेस की प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं जहां जहां भी बाई कैमरल लेजिस्लेचर है। जहां पे यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है वहां पे इस चीज की जरूरत पड़ती ही नहीं है। फिर आते हैं oath and salary of ministers पे। तो ओथ की बात की जाए, जब मिनिस्टर अपने ऑफिस में एंट्री करता है तो उसको ओथ कौन दिलाता है? तो भाई गवर्नर ओथ दिलाएगा। गवर्नर ओथ दिलाएगा तो उस ओथ में क्या लिखा होगा? To bear true faith and allegiance to the constitution of India, to uphold the sovereignty and integrity of India, to faithfully and conscientiously discharge the duties of office, to do right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear of favour, affection और इल विल. ये है भाई आपकी ओथ ऑफ द मिनिस्टर्स। उसके साथ साथ दोस्तों एक ओथ ऑफ सीक्रेसी भी है। देखिए जो मिनिस्टर हैं दोस्तों वो ओथ ऑफ सीक्रेसी लेते हैं और उस ओथ ऑफ सीक्रेसी में मिनिस्टर्स क्या बोलते हैं? ये मिनिस्टर ये बोलते हैं कि भाई इनकी ऑफिशियल ड्यूटी में, यानी मिनिस्टर्स जब काम करते हैं दोस्तों तो वो पूरे स्टेट के एडमिनिस्ट्रेशन को चला रहे हैं। अभी पूरे स्टेट के एडमिनिस्ट्रेशन को चलाते वक्त उनके सामने बहुत सारी इंफॉर्मेशन आती हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन को अवेलेबल कराई जाती है उनकी ऑफिशियल कैपेसिटी।
तो OATH ऑफ सीक्रेसी में मिनिस्टर ये इंफॉर्मेशन किसी को भी अवेलेबल नहीं कराएंगे, क्योंकि जब गवर्नेंस में बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन में आप बैठे हो ना, तो आपकी जो एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन है ना, वही करोड़ों की हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर पॉलिसी से रिलेटेड आप किसी चीज की अनाउंसमेंट करने वाले हो और किसी बिजनेस एंटरप्राइज को उस अनाउंसमेंट के बारे में कुछ पता चल जाता है, तो एडवांस में कोई प्लान बना सकता है। समझ गए आप बात को? तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, यानी कि भाई OATH ऑफ सीक्रेसी के अंदर मिनिस्टर ये स्वेयर करेगा कि उसकी ऑफिशियल कैपेसिटी में उसके पास जो भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल कराई जाएगी वो किसी को ना डायरेक्टली बताएगा ना इनडायरेक्टली बताएगा। ओके, हाँ, वो वो इंफॉर्मेशन बता सकता है जिसमें उसको बताना जरूरी है on account of his duty as a minister. तो अपनी ड्यूटी के हिसाब से कोई इंफॉर्मेशन देना हो तो बात अलग है, बट ऐसे वो इंफॉर्मेशन नहीं दे सकता। उसके बाद बात की जाए, अगर आप बात करो salaries and allowances of ministers, तो salaries and allowances of ministers को समय समय पे स्टेट लेजिस्लेचर तय करते रहते हैं। नॉर्मल कर केस में मिनिस्टर को वही सैलरी मिलती है जो स्टेट लेजिस्लेचर के मेंबर को मिलती है, अलाउंसेस भी वही होते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि मिनिस्टर्स को कुछ एक्स्ट्रा अलाउंसेस मिलते हैं, कुछ समचुरी अलाउंस मिलते हैं उनके रैंक के हिसाब से। तो Cabinet मिनिस्टर होगा तो ज्यादा अलाउंस मिलेगा, मिनिस्टर ऑफ स्टेट होगा तो थोड़ा कम मिलेगा, ठीक है, डेप्यूटी मिनिस्टर होगा और कम मिलेगा। अभी ये जो मिनिस्टर्स की रैंक है इसके ऊपर आते हैं। फिर इनको free accommodation and travelling allowance, medical facilities, ये सब मिलता है। ये सब तो खैर आपके स्टेट लेजिस्लेचर के मेंबर्स को भी मिलता है। फिर आगे बात की जाए कलेक्टिव Responsibility, फिर से वही चीजें जो मैंने आपको सेंटर बताई थी ऑलमोस्ट वही है। देखिए भैया, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट का मतलब ये कलेक्टिव Responsibility, मतलब कि वो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सेंटर पे बन रहा है, चाहे पे चाहे वो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के सेंटर पे बन रहा हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट के सेंटर पे बन रहा है, जब सेंटर पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बन रहा है उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की कलेक्टिव Responsibility है। यानी आर्टिकल 164 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली बोलता है कि भैया ministers, council of minister is collectively responsible to the legislative assembly of the state. State की लेजिस्लेटिव असेंबली को council of ministers collectively responsible है। मतलब इन मिनिस्टर्स की जॉइंट Responsibility है to the legislative assembly for all their acts of omission and commission. यानी कहने का मतलब यह है कि भैया देखिए, अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हुआ तो वो नो कॉन्फिडेंस मोशन किसी एक मिनिस्टर के अगेंस्ट पास नहीं होगा, वो पूरी की पूरी council of ministers headed by chief minister के अगेंस्ट पास होगा। और अगर वो रिजाइन कर देते हैं और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पास हो जाता है तो बोला जाएगा कि सरकार गिर गई। एक्चुअली में जो council of ministers headed by chief minister है ना, ये सरकारी है। ये सरकार कब तक टिकती है? जब तक पूरी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की मेजोरिटी उसके पास है। तो यही है जॉइंट Responsibility. आप अगर कोई डिसीजन लेता है, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कोई डिसीजन लेता है, तो किसी एक पर्सन का डिसीजन नहीं माना जाएगा, वो पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का डिसीजन माना जाएगा। और उस डिसीजन से अगर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को प्रॉब्लम है, नो कॉन्फिडेंस मोशन पास होता है, तो पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, पूरी सरकार गिर जाएगी, किसी एक मिनिस्टर नहीं गिरेगा, सब जाएंगे।
समझ गए दोस्तों? फिर यहां पे आप देखो कि अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है तो सबको अलग अलग रिजाइन करने की जरूरत नहीं, एक अकेले चीफ मिनिस्टर के रिजाइन करने के साथ साथ पूरा जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है वो ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो भैया council of ministers headed by chief minister को हटाने का एक तरीका तो ये है कि आप उनके against no confidence motion pass कर दो। दूसरा तरीका यह है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स खुद ही गवर्नर को बोल दें कि भाई देखिए अभी के लिए जो सरकार बनी है और खासकर ये जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है ये लोगों की विशेष को रिप्रेजेंट नहीं करती, तो नए इलेक्शंस कराने की जरूरत है। अब सोचिए, council of ministers headed by chief minister governor को बोल रहा है कि ये जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स हैं जो कि लोगों द्वारा चुन के आए हैं, अब ये लोगों की विशेष को रिप्रेजेंट नहीं करते, आप दोबारा इलेक्शन कराओ। तो गवर्नर के सामने सबसे पहली चीज तो ये आएगी कि भैया सरकार ही लोगों की मेजोरिटी रिप्रेजेंट नहीं करती। क्योंकि देखिए सरकार यानी कि council of ministers headed by chief minister को चुना किसने? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को किसने चुना है? लोगों ने चुना है। अभी council of ministers headed by chief minister governor को यह बोल रहा है कि लोगों की विशेष को स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली रिप्रेजेंट नहीं करती। उस केस में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स डिसॉल्व हो जाएंगे अगर गवर्नर करता है तो, गवर्नर नहीं करता तो बात अलग है। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को अगर डिसॉल्व करने की बात है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व करने का जो जिम्मा है वो गवर्नर पे है। गवर्नर चाहे तो डिसॉल्व करे, गवर्नर चाहे तो डिसॉल्व ना करे। क्योंकि गवर्नर सीधे सीधे बोलेगा कि अगर council of ministers head by chief minister बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं इस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में भरोसा नहीं रह गया लोगों का, तो सबसे पहले तो सरकार गिराओ। सरकार गिराने के बाद गवर्नर देखेगा कि जो council of ministers head by chief minister कह रहा था वो सही था या गलत था, यानी उनके एडवाइस करने पे पूरी की पूरी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व करके नए इलेक्शन कराने हैं या उसी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में से किसी लीडर को बुला के सरकार बनाने का चैलेंज देना है। ये कौन डिसाइड करेगा? ये गवर्नर खुद ही डिसाइड करेगा। ये गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर में आता है। मतलब कलेक्टिव Responsibility का मतलब आपको समझ में आ ही गया होगा कि जो Cabinet के डिसीजंस हैं वो बाइंडिंग है सारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पे, और हर मिनिस्टर को उस Cabinet के डिसीजन को मानना पड़ेगा, इंटरनल मीटिंग में भी और एक्सटर्नल मीटिंग में भी। तो बाहर में अगर मीडिया पर्सन आपसे सवाल पूछ रहे हैं तो आपको उस एक्ट को डिफेंड करना पड़ेगा। आप ये नहीं कर सकते कि आपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की मीटिंग में बोल दिया कि हाँ भाई एक्ट बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, और बाहर मीडिया में जाके क्रिटिसाइज करने लगे, ये सही नहीं है। तो आपको जो भी पॉलिसी बनाई है council of ministers head by chief minister ने, और ऑब्वियसली बात है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में डोमिनेंट कौन होता है? Cabinet डोमिनेंट होता है। अभी Cabinet में थोड़ी देर में आते हैं। तो Cabinet मतलब जो सबसे इंपॉर्टेंट नेता है, जो सबसे दिग्गज नेता है रूलिंग पार्टी के, उन्होंने जो भी पॉलिसी बनाई है उसको सारे मिनिस्टर्स को मानना पड़ेगा जो कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में है। अगर कोई मिनिस्टर नहीं मानना चाहता है तो भाई वो रिजाइन कर सकता है। बहुत सारे मिनिस्टर्स ने पॉलिसी को लेकर रिजाइन किया भी है पहले। फिर बात करते हैं इंडिविजुअल Responsibility की। आर्टिकल 164 में इंडिविजुअल Responsibility के क्लॉजेस दिए गए हैं।
ओके, आर्टिकल 164 में ही आपके कलेक्टिव के भी थे और आर्टिकल 164 में ही आपके इंडिविजुअल के भी हैं। इंडिविजुअल Responsibility का मतलब क्या है? सारे ministers अपने ऑफिस को होल्ड करेंगे on the pleasure of the governor. ये देखिए यहां पे लिखा हुआ है on the pleasure of the governor, मतलब गवर्नर जब चाहे वो ministers को हटा सकता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन गवर्नर अपनी मर्जी से मिनिस्टर को नहीं हटा सकता है। गवर्नर एक मिनिस्टर को तभी हटाएगा जब चीफ मिनिस्टर उसको सजेशन देता है कि आप इस पर्टिकुलर मिनिस्टर को हटा दो। तो ये जो है ना कि भाई ministers hold office during the pleasure of the governor, ये एक्चुअली में गवर्नर का प्लेजर ना होके चीफ मिनिस्टर का प्लेजर है, क्योंकि पीछे से चीफ मिनिस्टर गवर्नर को बोलेगा आप इस मिनिस्टर को हटाओ, तभी वो मिनिस्टर हटाया जाएगा, नहीं तो मिनिस्टर नहीं हटाया जाएगा। उसके बाद आप देखिए दोस्तों कि लीगल Responsibility, भाई देखिए हमारे संविधान में कहीं पे भी लीगल Responsibility का कोई भी क्लॉज नहीं है। आपको पता है कि भैया हमारे यहाँ पे कोई नियम कानून बनाया, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से पास हुआ, चाहे यूनिकैमरल लेजिस्लेचर हो चाहे बाई कैमरल लेजिस्लेचर हो, पास हुआ और वो पास होकर गवर्नर के पास गया, गवर्नर ने उसको साइन कर दिया और वो लॉ बन गया। अभी गवर्नर ने जो ऑर्डर इशू किया है उसको क्या हमारे देश में ministers काउंटर साइन करते हैं? नहीं करते। यूके में काउंटर साइन करते हैं उनकी सेंट्रल गवर्नमेंट में, बट यहां नहीं करते। काउंटर साइन आप किसी चीज को कब करते हो? जब आप उसके लिए एक लीगल Responsibility लेते हो, बट यहां पे किसी भी प्रकार की कोई लीगल Responsibility नहीं है। तो कोई पॉलिसी, कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, कोई लेजिस्लेटिव एक्ट स्टेट लेजिस्लेचर से पास हुआ और उसके बाद गवर्नर के सिग्नेचर पड़े, वो नियम कानून बन जाता है, उस पर काउंटर सिग्नेचर की जरूरत नहीं है ministers की, क्योंकि काउंटर सिग्नेचर का मतलब ये होता है कि हम इसकी लीगल Responsibility ले रहे हैं और किसी भी प्रकार की लीगल Responsibility हमारे संविधान में नहीं है। अब बात करते हैं composition of the council of ministers. देखिए कॉन्स्टिट्यूशन ने कोई स्पेसिफिक साइज नहीं बनाया स्टेट काउंसिल ऑफ ministers का, ठीक है। अभी देखिए आप बाद में अभी के लिए 15% कुछ अमेंडमेंट करके, पिछली ही वीडियो मैंने आपको बताया था, बताइए वो कौन सा अमेंडमेंट एक्ट है जिसके थ्रू जो ओवरऑल काउंसिल ऑफ ministers की स्ट्रेंथ है इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर, वो 15% of the state legislative assembly की स्ट्रेंथ से नहीं हो सकती ज्यादा और 12 से कम नहीं हो सकती। वो कौन सा अमेंडमेंट एक्ट है पहले तो ये बताइए। रही बात रैंकिंग ऑफ ministers की, रैंकिंग ऑफ ministers के बारे में कुछ भी नहीं दिया गया, तो रैंकिंग ऑफ ministers में जो सेंटर पे मेथोडोलॉजी हम लोग फॉलो करते हैं वही स्टेट पे फॉलो करते हैं। तीन प्रकार के ministers हैं आपके सामने स्क्रीन पे लिखे हुए हैं, cabinet minister, ministers of state, deputy minister. सबसे ऊपर कौन आता है? Chief minister. चीफ मिनिस्टर के बाद उससे नीचे कौन आते हैं? Cabinet minister. Cabinet minister important state government departments को हेड करते हैं। यहां पे स्टेट गवर्नमेंट मिनिस्ट्री नहीं बोलूंगा दोस्तों। देखिए स्टेट में जो भी पोर्टफोलियोज हैं, चाहे होम का हो चाहे रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज का हो, उनको डिपार्टमेंट बोला जाता है, उनको मिनिस्ट्री नहीं बोला जाता है। मिनिस्ट्री हमेशा सेंटर पे जो पार्लियामेंट होता है, जो सेंटर पे सरकार बनती है उनकी होती है। स्टेट में होम डिपार्टमेंट को कभी होम मिनिस्ट्री नहीं बोला जाएगा, होम डिपार्टमेंट बोला जाएगा। वो ग्राउंड लेवल पे लोग बोल देते होंगे, but technically it is not a ministry. Ministry केवल सेंटर पे हो सकती है।
स्टेट की गवर्नमेंट के अंदर हमेशा डिपार्टमेंट होते हैं, ये बात याद रखिएगा। तो होम, एजुकेशन, फाइनेंस, एग्रीकल्चर, इस प्रकार के जो डिपार्टमेंट्स हैं दोस्तों, इनको कौन हेड करेगा यहाँ पे? तो ऑब्वियस सी बात है Cabinet के मेंबर्स हेड करेंगे। तो होम, फाइनेंस, एजुकेशन, एग्रीकल्चर, ये जो इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं, इनको जो मेंबर्स हेड करते हैं वो भाई ऑब्वियस सी बात है Cabinet के मेंबर्स होते हैं। और ये Cabinet के मेंबर्स सबसे दिग्गज नेता होते हैं रूलिंग पार्टी के, यही सारी पॉलिसीज बनाते हैं, यही सारे इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेते हैं, पूरी की पूरी गवर्नमेंट पे इनकी ही चलती है। ओके, उसके बाद बात की जाए मिनिस्ट्रीज ऑफ स्टेट की, MINISTERS ऑफ स्टेट की, तो देखिए MINISTERS ऑफ स्टेट Cabinet जितनी बड़े नहीं होते, उनसे थोड़े छोटे होते हैं। तो कोई छोटा मोटा डिपार्टमेंट है उसका इंडिपेंडेंट चार्ज दिया जा सकता है इन MINISTERS ऑफ स्टेट को, या फिर इन MINISTERS ऑफ स्टेट को किसी Cabinet मिनिस्टर के साथ अटैच किया जा सकता है। तो Cabinet मिनिस्टर अपनी चॉइस के हिसाब से इन MINISTERS ऑफ स्टेट को काम कर देगा और MINISTERS ऑफ स्टेट फिर काम करेंगे। मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स को Cabinet की मीटिंग में बुलाया नहीं जाता है, बट हाँ उसके मान लीजिए किसी मिनिस्टर ऑफ स्टेट के पास इंडिपेंडेंट चार्ज है, तो इंडिपेंडेंट चार्ज वाले डिपार्टमेंट से कोई लेना देना है या उस मिनिस्टर ऑफ स्टेट से कोई सवाल पूछना है तो उसको Cabinet की मीटिंग में इनवाइट किया जा सकता है। नॉर्मल अगर केसेस में MINISTERS ऑफ स्टेट को Cabinet की मीटिंग में इन्वॉल्व नहीं किया जाता है। तो सबसे ऊपर चीफ मिनिस्टर, उसके नीचे Cabinet मिनिस्टर्स, Cabinet मिनिस्टर्स के बाद आएंगे MINISTERS ऑफ स्टेट, और MINISTERS ऑफ स्टेट से नीचे आएंगे डेप्यूटी मिनिस्टर। डेप्यूटी मिनिस्टर को किसी भी मिनिस्ट्री का इंडिपेंडेंट चार्ज नहीं दिया जाता है, वो Cabinet मिनिस्टर्स के साथ अटैच करते हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव, पॉलिटिकल और पार्लियामेंट्री ड्यूटीज में उस Cabinet मिनिस्टर की वो मदद करते हैं। वो Cabinet मीटिंग्स को अटेंड नहीं करते हैं, ना ही वो Cabinet के पार्ट हैं। एक और पोस्ट होती है दोस्तों जिसको बोला जाता है deputy chief minister. Deputy chief minister वैसे तो ज्यादातर स्टेट्स में अप्लाई नहीं होता है, अपॉइंट नहीं होता है, बट डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर एक ऐसी पोस्ट होती है जो बनाई जाती है एक पर्टिकुलर पर्सन को खुश करने के लिए। एक पॉलिटिकल पार्टी में मान लीजिए दो सेंटर ऑफ पावर है, तो कल की डेट में मान लीजिए दोस्तों कि अमित शाह और मोदी जी में एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन बता रहा हूं, लड़ाई हो जाती है और अमित शाह बोलते हैं कि मोदी जी से कि तुमने बहुत राज कर लिया, अब मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा। तो उस केस में अमित शाह को खुश करने के लिए डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर बनाया जा सकता है, मतलब प्राइम मिनिस्टर के बाद सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट। ये अलग बात है कि अभी के लिए इस देश में दूसरे नंबर का जो सबसे ताकतवर आदमी है वो अमित शाह ही है, बट कहीं ना कहीं पॉलिटिकल कंपल्शंस की वजह से डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर जैसी पोस्टें बना दी जाती हैं। ओके दोस्तों, तो ये हमने देखा composition of the council of ministers. अब हम बात करते हैं कि ये Cabinet होता क्या है। Cabinet एक बहुत छोटी बॉडी होती है, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में अगर 40 से 50 मेंबर होंगे तो Cabinet में हार्डली 10 मेंबर्स होंगे। ये छोटी बॉडी न्यूक्लियस होती है सारी की सारी ताकत का, रियल सेंटर ऑफ अथॉरिटी होती है स्टेट गवर्नमेंट के अंदर, सारे के सारे काम ये Cabinet ही करती है। तो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है politico administrative system of the state के अंदर। चीफ पॉलिसी फॉर्मुलेशन बॉडी है, पॉलिसी फॉर्मुलेशन सबसे इंपॉर्टेंट एग्जीक्यूटिव बॉडी। तो अगर कोई एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन नियम कानून पास करना है तो Cabinet के अप्रूवल से ही होगा। चीफ कोऑर्डिनेटर है स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन का, एडवाइजरी बॉडी है गवर्नर को, तो एग्जीक्यूटिव फील्ड में अगर कोई नियम कानून लेके आना है तो ऑब्वियस बात है गवर्नर को एडवाइस करेगा ये Cabinet की आप इस पे साइन कर दो डॉक्यूमेंट पे, गवर्नर साइन करेगा। चीफ क्राइसिस मैनेजर है, मान लीजिए किसी प्रकार की इमरजेंसी सिचुएशन आती है स्टेट में, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन आ जाती है, तो वहां पे Cabinet इन्वॉल्व होगा। लेजिस्लेटिव और फाइनेंशियल मैटर्स के ऊपर बातचीत करना और इनसे रिलेटेड लेजिस्लेशंस और एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशंस को प्रपोज करना, यह काम है Cabinet का। हायर अपॉइंटमेंट्स जो भी करी जाती हैं स्टेट में, जैसे कि advocate general of the state या फिर और जो दूसरे इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स है, स्टेट इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन को अपॉइंट करना है, तो इस तरीके के डिसीजंस भी लेता है ये Cabinet. और फाइनली आते हैं दोस्तों हम लोग इस पे Cabinet कमिटीज पे। Cabinet कमिटीज क्या होती हैं दोस्तों? देखिए Cabinet के अंदर भी, भी छोटे एक दो मेंबर्स की Cabinet कमेटी बन जाती है। ये Cabinet कमेटी दो प्रकार की होती है, परमानेंट एक non permanent. Permanent cabinet committee को आप स्टैंडिंग बोलोगे, नॉन परमानेंट Cabinet कमेटी को आप एडहॉक बोलोगे। तो भैया एडहॉक कमिटीज किसी एक स्पेशल पर्पस के लिए बनाई जाती है, जब उनका पर्पस पूरा हो जाता है उनको डिसॉल्व कर दिया जाता है। इन स्टैंडिंग कमिटीज सॉरी इन Cabinet कमिटीज को चीफ मिनिस्टर समय समय बनाते हैं। अगर किसी पर्टिकुलर इशू से लेके Cabinet कमेटी बनाना जरूरी है तो चीफ मिनिस्टर Cabinet कमेटी बना देगा। उनका नंबर, नॉमेनक्लेचर, कंपोजिशन ये डिपेंड करेगा चीफ मिनिस्टर के मूड के ऊपर और एक दो और इंपॉर्टेंट दिग्गज नेता के मूड के ऊपर। इश्यूज को सॉर्ट आउट करना, किसी एक प्रॉब्लम पे अपने प्रपोजल्स को फॉर्मुलेट करना ताकि Cabinet तेजी से उस पर्टिकुलर चीज के ऊपर डिसीजन ले सके, इस ये काम है किसका? Cabinet कमेटी का। हालांकि Cabinet कमेटी ने अगर कोई डिसीजन प्रपोज किया है, उस डिसीजन को बदलने की और रिव्यू करने की ताकत है किसके पास? Cabinet के पास। तो ये था दोस्तों आपका state council of ministers chapter. State council of ministers सब खत्म हो चुका है और अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे चैप्टर 33 स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में। सॉरी इस आवाज के लिए। Thank you for watching, have a great day.